Rajasthan के अंदर निजी स्कूलों से आपने देखा होगा कि अभिभावकों को कई तरीके की शिकायतें और समस्याएँ लगातार बनी रही, लेकिन आपको एक बात और बता देते हैं कि निजी स्कूल के संचालकों को भी सरकार से लगातार शिकायतें रही हैं। शिकायतें केवल अभिभावकों की निजी स्कूलों से ही नहीं है, बल्कि निजी स्कूल संचालकों को भी सरकार से है। कुछ नीतियों के कारण, कुछ ऐसी व्यवस्थाओं के कारण सरकार से लगातार निजी स्कूल के जो संचालक हैं वो लगातार सरकार को ज्ञापन देते रह, दे, देते रहे हैं और उसके साथ साथ वो सरकार से ये निवेदन भी करते आ रहे हैं कि जो नीतियां हैं वो नीतियां सरल की जाएं, उनकी समस्याओं के समाधान किए जाएं। और निजी स्कूल की समस्याओं के लिए rajasthan प्राइवेट एजुकेशन महासंघ बारां के अंदर एक प्रांतीय अधिवेशन करने जा रहा है, जहां निजी स्कूल संचालकों की समस्याओं के ऊपर गंभीर चिंतन होगा, बैठक होगी। और उसी के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ rajasthan प्राइवेट एजुकेशन महासंघ के प्रदेशाध्यक्ष कैलाश चंद शर्मा जी मौजूद हैं। शर्मा जी, बारां के अंदर ये क्या सम्मेलन है और इस सम्मेलन के अंदर किन समस्याओं के ऊपर निजी स्कूल संचालक अपना ये सम्मेलन कर रहे हैं?
बारां के अंदर प्रदेश स्तर का एक प्रांतीय अधिवेशन रखा है, जिसका मुख्य उद्देश्य है सरकार ने जो चार साल के कार्यकाल में निजी विद्यालयों का शोषण किया है और उनके अस्तित्व को समाप्त करने की जो योजना बनाई है, उसको लेकर हम बारां जिले में एक प्रांतीय अधिवेशन कर रहे हैं। सरकार ने चाहे वो बोर्ड से संबंधित समस्या हो, निजी विद्यालय के विद्यार्थियों को भी मेरिट बंद करी, कई मान्यता संबंधी प्रकरण है। राज्य सरकार ने आरटी के आरटी से संबंधी आज तक भुगतान नहीं किया, जबकि सत्र समाप्त होने का है। मान्यता के नियमों को बहुत जटिल बना दिया। मतलब कुल कहने का मेरा मतलब यह है कि सरकार ने निजी विद्यालय की जो सौतेला व्यवहार चाहे विद्यार्थियों के साथ भी किया हो इन्होंने, नहीं तो जो राज्य सरकार द्वारा जो योजनाएँ लागू होती है निजी विद्यालयों में भी वो योजनाएँ लागू होना चाहिए, क्योंकि एक सरकार को, सरकार का दायित्व होता है कि समानता का अधिकार देना, और समानता का अधिकार का मतलब होता है कि निजी विद्यालय और सरकारी विद्यालयों में पढ़ने वाले विद्यार्थियों को उनके अधिकार मिलना चाहिए। सरकार जिस प्रदेश में भी अगर वो सरकार चलती है तो उसका एक राजा का दायित्व होता है कि उसकी प्रजा उस उस जगह खुश रहे, हर नागरिक उसके लिए खुशहाली की रहे। क्योंकि आज जो सरकार ने, वर्तमान सरकार ने जो हमारे साथ कटोराघात किया है, उसको लेकर हमने एक प्रांतीय अधिवेशन बहुत बड़ा स्तर का किया है। और आने वाले समय में हमारी एक सरकार के, अगर सरकार हमारी समस्याओं को लेकर वार्ता करती है, हमें बिठा के इन समस्याओं का समाधान निकालती है, तो ठीक है, अन्यथा आने वाले समय में सारी प्रदेश की निजी शिक्षण संस्थाएँ एक होकर एक आंदोलन रूप अपनाना पड़ेगा, जिसकी समझ ज़िम्मेदारी खामियाजा सरकार को भुगतनी पड़ेगी।
देखिए, इस, इस पूरे के पूरे सम्मेलन के अंदर मुख्य रूप से चार एजेंडा डिसाइड हो गया है संघ का, और संघ ने डिसाइड किया है कि फीस अधिनियम के अंदर जो विसंगतियां हैं, जो समस्याएं फीस अधिनियम के अंतर्गत आ रही हैं, उसको लेकर वहाँ पे वार्ता की जाएगी, उस पर चर्चा है। उसके साथ साथ जो दूसरा महत्वपूर्ण बिंदु है वो आरटीई अधिनियम के साथ में है। आरटीई अधिनियम में अभिभावकों को भी कई तरह की समस्याएं रही हैं, लेकिन उससे भी ज़्यादा समस्याएं निजी स्कूलों को भी रही है। निजी स्कूल भी लगातार सरकार को कह रही है आरटीई अधिनियम के ऊपर उनको भी कई समस्याएं हैं, जिसको लेकर लगातार rajasthan प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन लगातार सरकार को ज्ञापन दे रहा है। और उसके साथ साथ माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से भी कई तरह की समस्याएं हैं। और चौथा सबसे महत्वपूर्ण बिंदु, राज्य सरकार और शिक्षा विभाग विभाग से संबंधित कई समस्याएं निजी स्कूल के संचालकों को झेलनी पड़ रही है। आ, आ, शर्मा जी, सबसे पहले फीस अधिनियम के अंदर आपने कुछ बताया कि स्टे आ चुका है फीस अधिनियम में, ये स्टे क्या है, थोड़ी सी इसकी जानकारी दीजिए।
वर्तमान सरकार ने फीस अधिनियम को निजी विद्यालय में लागू किया। फीस अधिनियम का मुख्य उद्देश्य था कि जो अधिक फीस लेने वाले उनको मुनाफाखोरी को रोकने वालों के लिए पाबंद लगाया गया, लेकिन सरकार ने उनको मुनाफाखोरी की रोकने के स्थान पर निजी विद्यालयों में लगाम कसना शुरू कर दिया। महासंघ द्वारा ये हम सभी स्कूलों ने, प्रदेश की निजी शिक्षण संस्थाओं ने निर्णय लिया कि हम हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया और इनकी जो फीस एक्ट में जो विसंगतियाँ थी उनकी चुनौती हमने हाई कोर्ट न्यायालय जोधपुर में दी। न्यायालय ने हमारा सम्मान रखा और हमें इस फीस एक्ट पे एक स्टे मिला, जो हमारे लिए निजी विद्यालयों को बहुत बड़ी राहत है।
rajasthan प्राइवेट एजुकेशन महासंघ लगातार सरकार के ऊपर दबाव बनाता आ रहा है और अभी भी जो प्रांतीय अधिवेशन बारां में हो रहा है, इसमें भी जितनी भी समस्याएं निजी स्कूल के संचालकों को प्रदेश में हो रही है उसके ऊपर गहन चिंतन होने जा रहा है। और इस चिंते चिंतन के साथ साथ ये एक तरीके का शक्ति प्रदर्शन भी है। rajasthan प्राइवेट एजुकेशन महासंघ सरकार को अपना शक्ति प्रदर्शन दिखा रहा है और अपनी जो मांगे हैं उन मांगों को मनवाने के लिए लगातार इस तरह की कोशिशें rajasthan प्राइवेट एजुकेशन महासंघ करता आ रहा है।